केंदर सरकार अपनी 13 सेक्टर की प्रॉपेटीज प्राइवेट कमपनियों को लीज पर देने जा रही है इससे वो 6 लाह करोन रुपेज उटाएगी शुरुआत गैस पाइपलाइन से हो रही है हमारे लिए इस पॉलिसी को जानना बहुत जरूरी है क्योंकि ये सीधे सीधे ह हमारी आपकी pocket से जुड़ा हुआ मामला है मालेजे कि आपके पास एक सुन्दर सा hotel है लेकिन उसके maintenance के लिए आपके पास पैसे नहीं है तो आपने उसे private company को किराय पर दे दिया अब आपका hotel भी बना रहेगा और किराय के पैसे भी मिलते रहेंगे सरकार की national monetization policy यही कहती है ये सुनने में पढ़ने में तो बहुत अच्छा लग सकता है लेकिन इस सरकारी एक्सपेरिमेंट के कुछ रिजल्ट हमारे सामने हैं आईए उनसे रूबर्व होते हैं प्रावेट आईजेशन के बाद पहला रेलवे स्टेशन बनकर तयार हुआ है भोपाल का हभीब गंज स्टेशन प्रावेट हाथों में जाने से पहले इसका प्लेटफॉर्म टिकट 10 रुपए का था अब 50 रुपए का है इस रेलवे स्टेशन से रोजाना और 47,000 लोग आते और जाते हैं एक अन्मान के मुताबिक यहां आने वाले करीब 50% से जादा यात्रियों के साथ उनके दोस्त या परिवार वाले पहले आते थे लेकिन अब ये लोग प्लेटफॉर्म के अंदर जाकर ट्रेंड छूटते वक्त अपनों को अलविदा नहीं करते गेट के बाहर से ही लोड जाते हैं क्योंकि एक प्लेटफॉर्म टिकट 50 रुपय का है अब सरकार एक दो नहीं पूरे 400 स्टेशन की मरम्मत प्राइवेट कमपनियों को देने जा रही है त्यूरिस्ट प्लेस वाले का शिमला डार्जलिंग जैसे रेलवे का संचालन प्राइवेट संस्थ मतलब ये है कि जितनी डिमांड उतना जादा महंगा टिकट 23 सितंबर 2019 को कई लोगों ने दिल्ली से लखनोग का टिकट 4300 रुपय में खरीदा आम दिनों में भी इसका रेट 700 रुपय है जबकि शताबदी एक्सप्रेस में इतनी ही दूरी का टिकट 815 रुपय में मिलता है अब सरकार 90 पैसंजर ट्रेन प्राइवेट हाथों में देने की तयारी में है जबकि ट्रेन प्राइवेट हाथ में जाए तो टिकट 2 गुने से भी जादा महंगे होने लगते हैं हाँ ये जरूर है कि रेलवे की प्रॉपयटी किराये पर देकर सरकार को डेढ़ लाग करोन मिल जाएंगे लेकिन रेल से ज़्यादा पैसे सरकार सड़कों को लीज पर रखकर जुटाएगी ये है ग्रेटर नोइडा से आगरा को जोडने वाली यमुनाय एक्स्प्रेस वेग इसका मेंटेनेंस प्राइवेट कमपनी को दे दिया गया है 165 किलोमीटर की सड़क पर आ जानी करीब 27,600 किलोमीटर सड़क बनाने और मेंटेनेंस का काम प्राइवेट कमपनियों को देने जा रही है सड़के निजी हाथों में जाने से क्या टोल टेक्स जादा देना पड़ेगा इस सवाल के जवाब में अक्सरों ने कहा कि यह कहना अभी सही नहीं है क्योंकि टो पावर ट्रंस्मिशन यानि विजली सप्लाई करने वाले खम बे एतार, इलेक्टिसिटी मीटर जैसी चीजों को लीस पर रख कर सरकार 45,200 करोन रुपए जुटाएगी इसी तरह पावर जनरेशन यानि विजली बनाने वाली चीजों को प्राइवेट कमपनियों को दिया जाएगा, इससे सरकार को 29,832 करोन रुपए मिलेंगे फिलहाल देश में रिलायन्स, अडानी ग्रूप और टाटा ग्रूप प्राइवेट विजली बनाने और सप्लाई करने का काम करते हैं पावर के बाद बारी आती है आपके मोबाईल की साल 1994 से ही सरकार स्पेक्ट्रम की निलामी करती आई है स्पेक्ट्रम वही नेच्रल रिसोर्स है जिसके जरिये मोबाईल या फोन से बातचीत होती है 2016 की एफ फोरजी स्पेक्ट्रम की निलामी में सरकार की अपनी कमपनी BSNL बाहर हो गई थी इसका नतीजा आज हमारे सामने है Reliance Geo, Airtail, Vodafone और Idea के प्लांस बीते 3 साल में 200% से ज़ादा बढ़ चुके हैं और आगे भी बढ़ाने की बात हो रही है पिछले महीने ही 28 दिन तक अपना नंबर चलाने के लिए कम से कम 49 रुपए वाले रिचार्ज को बढ़ा कर 89 रुपए कर दिया गया लेकिन सरकार इस बार देश की करीब धाई लाख ग्राम पंचायतों को जोडने वाले भारत नेट को प्राइवेट हाथों में देने जा रही है इसमें 2,86,000 किलोमीटर की फाइबर आप्टिक लाइन और 13,500 मोबाइल टावर हैं इससे सरकार को 35,100 करोन रुपए मिलेंगे अब बात नई पॉलिसी की शुरुआत 2,239 किलोमीटर में बिची गेल की गैस पाइपलाइन की यह वही पाइपलाइन है जिनके जरिये हमारे घरों में खाना बनने वाली PNG और गाड़ी में डलाने वाली CNG गैस पहुचाई जाती है फिलहाल दो पाइपलाइन प्राइवेट हाथों में जानी तय हो गई है पहली महाराष्ट के दाभोल से करनाटक के बैंगलूरू तक इसके जरिये बेलगाम, धारवार, बेलारी, रामनगरम और बैंगलूरू समय दस जिलों के लोग जुड़े हुए है इससे रोजाना 1,60 लाग क्यूबिक मीटर गैस सप्लाई होती है दूसरी लाइन गुजरात के दाहेत से लेकर महाराष्ट के दाभोल तक है इससे भी हजारों लोगों की जिन्दगी जुड़ी हुई है यहाँ पर ये जिक्र करना बेहत जरूरी है कि पेट्रोल और LPG सिलेंडर के दाम बढ़ने के बाद CNG और PNG की खपत बढ़ी हुई है लेकिन यही प्रॉपर्टी सबसे पहले प्राइवेट हाथों में जाने वाली है सरकार कुल 8154 किलोमीटर गैस पाइपलाइन को प्राइवेट कमपनियों को लीज पर देने जा रही है इससे 24,462 करोन रुपए उसे हासिल होंगे इससे सरकार 20,782 करोन रुपए जुटाएगी मोनेटाइजेशन पॉलिशी से खेल और होस्पिटालिटी सेक्टर की चीजें भी प्राइवेट हाथों में जाएगी इनमें सबसे बड़ा नाम Sports Authority of India यानी साई के भोपाल Central Center का है ये सेंटर 100 एकड में फैला है इसमें कई इंडोर आउटडोर स्टेडियम है और होस्टल भी है खेलों के बाद आप से जुड़ा हुआ है होस्पिटालिटी सेक्टर इसमें देश भर के आठ बड़े होटेल को लीज़ पर दिया जाएगा इसके अलावा सरकार की लिस्ट में सबजी अनाज रखे जाने वाले वेयर हाउसेस खनन, पानी के जहाज और अर्बन रियल स्टेट वाली चीज़ों को भी लीज़ पर रखा जाना तय हुआ है 23 अगस्त को जब वित्त मंत्रे निर्मला सितारमन ने इसकी घोषना की तो सोशल मेडिया पर इसकी आलोचना होने लगी और विपक्ष ने इस पर हमला बोला इसके जवाब में सरकार की ओर से अब तक दो बाते कही गई है पहली वित्त मंत्री ने खुद इस मामने पर ट्वीट किया है उनका कहना है कि चोरी छुपे काम करना तो कॉंग्रेस की कार्यशेली है मोधी सरकार जो करती है देश की भलाई के लिए करती है दूसरी इस पॉलिसी के प्रधान आर्थिक सलाहकार संजीव सान्याल की बात उन्होंने कहा कि सरकार के पास बहुत संपत्ती है अगर वो इनको monetize करती है और कुछ पैसे जुटा कर उसे नए infrastructure पर निवेश करती है तो इसमें गलत क्या है इन पैसों से कमजोर तपके को support दिया जाएगा फिर सरकार अपनी संपत्ती को बेच नहीं रही है केवल lease पर रख रही है सरकार ने fiber optic line प्राइवेट कमपनियों को lease पर दे रखी है लेकिन सरकार की अपनी कमपनी BSNL आज खसता हालक में है World Bank के Chief Economist रह चुके अर्थशास्त्री प्रोफेसर कौशिक बासु कहते हैं कि कोरिया जैसे छोटे अबादी वाले देश के लिए ऐसी policy तो ठीक है लेकिन भारत की संपत्यों को इतने बड़े पैमाने पर lease पर रखना ठीक नहीं होगा आज के जानना जरूरी है में इतना ही अगर आप किसी subject पर जानना जरूरी देखना चाहते हैं तो mail ID आपके screen पर है